यह जो हमारा जो मिशन डिप्लमाटिक मिशन का तरफ है जो उमन एंपवर के लिए अम लोग ने जो नया कमर्स जो मॉडल्स है और जो उन लोग को जो अपर्चुनिटी के लिए हमारा मैगसीन का साथ और दा मिस्टा अगिलेश जी दा फिलमोरिया का डिट टो उनका साथ अमुड़ोग करकी एक फिलमों बन लोग को उसका प्लांट किया है तो यह तरीक से प्रोग्राम है तो यह अम लोग ने मैक्सिमों फॉर गंडे का इसका एप्रोग्रम गया है तो यह मारा यह यह माला यह देखो तिसमें हर सब्जेट का कैटेकरी लेवल में जो आदमी लोगों को इसमें आम लोग किया है पाशन दो अनो दो जो अलड़ी ऑशीयसर काम गाम है और मौनी जी अलड़ी था माटली इंडस्ती में काभी टाइतल है इनका भी तो ही इस हालेड़ी सैकोलोजेस्ट और हमारा इन फीचर है उमार लोग साथ में मिल की कहिइष सेमिनार को कंटेटिकर्च करना का साइकोलोजी के लवल पर अबरन जो आने वाले समय में आपको किस प्रकार कारी करने वाले हैं? सबसे पहले डॉक्टर अनिल नायर का मैं बहुत बहुत धने बाद करूंगा कि वर्ल्ड डे पे ये कारीकरम कर रहे हैं, उसमें साथ में साथ में में मौहिनी का भी आभिलंदन करऊंगा सौगत करऊंगा प्रियंका का सौगत करोंगा, बड़ी कुछ सूरद लग रही हैं आज मौहिनी भी कम नहीं लग रही हैं और उतेजाब से कम नहीं लग रही हैं विशह यह है कि Mr. and Miss Filmora रियालिटी शो होने जा रहा है यह 10 दिसेंबर को इसी Human Rights Day पर इसकी खासियत यह है कि यह रियालिटी शो है लाइव टेली कास्ट होगा शो जो चलेगा जो भी विनर होगा लाइव टीवी पर टेली कास्ट होगा बड़ा ही अनोखा शो है अपने आप मेरे ख्याल से पहली बार ऐसा कुछ होने जा रहा है रियालिटी शो इस लेगा लोगों के लिए बहुत ही अच्छी बात है मौका है कि अपने आपको कुछ दिखा पाएं कर पाएं कुछ अपने अपने उपर जो घर में रहती है वह उनको लगता है कि हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो ऐसे लोगों को लोग डेस की कोने-कोने से बुला के यहां पर उनको स्टेज दे रहें उनको ग्रूमिंग दे रहें उनको सिखा रहें और उनको तयार कर रहें कि नहीं आप भी कुछ कर सकते हैं जै तरह के लोग कोशिश करें, उसी कोशिश में हम भी एक छोटा सा प्रयास है, तो मैं डॉक्टर नलिल नायर का बहुत धन्यबाद करूँगा, और सबसे ये भी अपिल करना चाहूँगा, कि इस शो को मिस न करें, देखें जरूर, नहीं अगर आ सकते हैं, तो आप टीवी पे जरूर देखें, सभी लोगों को आपको सबको बता दिया जाएगा, साज जूम पे और इंट 24, और सिधी टेलिवीजन है, ये इस पे तिनों पे टेलिकास्ट होगा, आप दस्तारी को गर बेटे देखें. सर, फिल्मोरा मिश्टर एंडिस रियालटी शोगा है, उसके बारे में दूल बता है, सुनने में है कि किस प्रकार का ये शोगा, और किस प्रकार से वो टेलिकास्ट होगा, इसके बारे में बताई सर्था है, जैसे मैंने बताएगे, एक अलग टाइप का ये शोग है, अभी फिर वो कैसे सिलेक्ट होंगे, और जजेस का क्या होगा, सब लाइब होगा, उसमें कोई प्लांट नहीं होगा, ज्यादा तर शोग आप लोगों ने देखा होगा कि सारा कुछ प्लांट होता है, यहना फिक्स होता है, कि विनर कोन होगा, ये कोन होगा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, जो उस लाइक होगा, विनर होने के लाइक होगा, उसी को विनर बनाया जाएगा, ये पहली बार होने जा रहा है, ये काविल इतारित है, हम इस मॉडल को तोड़ना चाहते है, जो फिक्सित जिसको कहा जाता है, जो पैशन के नाम पे लोगों को बरगलाया जाता है, बहुत सारी कुछ चल रही है इसमें, बहुत सारा समस्या है इसमें, उसको दिवार को गिराना चाहते है, द्वस्त करना चाहते है, और ट्रांस्पेरेंट करना चाहते है, कि हाँ, इस तरीके से भी काम किया जाता है, लोगों के मदद की जा सकत इने फ्युचर आप कैसे देखां तर इसको ? बहुत बहुत ब्राइट है ये इसका फ्यूचर क्योंकि आप लोगों ने देखा है क्योंकि रिएलिटी शो को कितना लोग डेश में पसंद करते हैं आँ अमिदा बच्चन का जो रियालिटी शूव है वो है डिड है ये है तमाम ऐसे रियालिटी शूव है जिसको हमेशा सिरियल साज भी कभी बहुत ही उनसे जादा टी-आर बल्कि रियालिटी शूव की रही है डेश में लोग पसंद करते हैं इस चीज़ों को देखना करते हैं कि रियल क्या हो रहा है पीछे बैक में तो बहुत कुछ चलता है बहुत सेटिंग चलती है टेवल अंडर टेवल बहुत कुछ चलता है लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है मित्रों यह साफ सुतरह रियालेटी शोय है आप आये जरूर जैसे आपने मुड़ा की चाहें तो आप जूड़ सकते हैं और नहीं जूड़ना चाहें तो टेलिविजन पर जरूर देखें दस तारीक को सब्सक्राइब करना चाहते हैं यह लाइफ शो है जिसमें हम लोगोंने बहुत नए नए लोगों को और बहुत डिफरेंट डिफरेंट लोगों को चान्स देनेगा मौका मिल रहे सबको अनेल जी ने एक बहुत ही अच्छा सा प्लैक्फोर्म यहां पर लाने की कुशिश कर रहे है हाना भीनाशी पी इसके स्मथ है हम सब इसके साथ जुड़े हुए है और हम चाहते हाए है कि जो छोटे से चोटा इंसान के बड़ा अदमी हर को इसके साथ जुड़े और हम लोग सब एक साथ इसकी ससक्सिस बोगो वेशकर थ söスनी की near the good बढ़ी बात है, बहुत लोग हैं, जो घर पे चुपे बैटे हुए हैं, अपने पैशन को फोकस नहीं कर पा रहे हैं, और ऐसे एक प्रोग्राम लेके आना जो सपोर्ट, ये सपोर्ट मिलना आज किल के टाइम में बहुत कम लोग करते हैं, पहले मैं बोलूँगा अनिल जी को कि लाइव आज तर कभी भी कोई रैंप वॉक में क्या होता है, क्या नहीं होता है, we don't know, हम लोग कोई भी नहीं जानते हैं कि actually कौन वेनर होता है और कौन नहीं, पर ये लाइव कास्ट होना मतलब, it's really good, because आपको एक इनसान को, एक इनसान जो रियल में होते हैं, और उसके करना चाहूंगी कि आज के दिन पर ये और्गनाइज करना मतलब very good, ये शायद blessings है, जो एनिल जी ने सब के उपर रखा है, यार सब को ये मौका मिला है, तो मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगी कि ये प्रोग्राम जरूर देखिए, फ्लीज मिस्मत किजिए, अपने बच्चे को गलत नहीं बोलता है, तो आप भी अपने शो को गलत नहीं को लेंगे, तो इस पे आपकी राय क्या होगी? मेरी राय तो यही है, इसके पहले मैं यही बताया ना, आपको कि ये पूरा का पूरा ट्रांस्पारेंट है, और हम इसी यही हमारा मुद्दा ही है, एक्चुली मुझे प्त्रांस्पारेंट रहेगा इसमें कोई ऐसा अंडर टेबल नो फिक्सिंग, नो फिक्सिंग, मैट इसे पत्रकार मेरी जवाबदारी भी है, इन सब चीजों को बांडिन को तोड़ना, इन दिवारों को खतम करना, जो चल रहा है कैमरे के पीछे, हम देखते है, हम जगा जगा जाते है, कवर करने, विनर, कोई और होना चाहिए, कोई और हो जाता है, इक्साटली, इक्साटल का कहा के रिए, को ये साटो है, सब बूड़ने दोड़ना जाते हैं, छो लेने देने वाले होते है, याँ पेसो केलर मेरे बात इपार इधवाद थिल नहाइं जाता है, जो दोड़ना, और मैं आने वाले तिनों में पीछे होई है, जरूरर आप पाड़ेूडियू करयों, . . . . . . . . . सेर को तोना जेकिये झाए Solomon कि आप सोच इसे जो जोटो कि बन थे जी है? ये वाओ इस देन है? एक दम सुझान दूए की आप इसाइ एक बनगवाओ नहीं नाउड दूनोख जब नाउट एक बनगवाँ एक बनगवाँ साद्टी एक डागवड़ एक बनगवाँ । क्या आई रिखिए और न हम सार गाती है कि में पीछों एक दो नियुक्ति एक दो हैं तो जान Lapini चाहिए यहां आप न्हीं अपिछेष्ट करा जान टुद नहीं भी रखिण तर दोनिया यहां थेहां एक दम सर ड़न ड़न ड़न